हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका Ruchi Bhoj चैनल पर। आज मैं आप लोगों को लौकी के कोफ्ते बनाना बताऊंगी। आप इस विधि से बनाएंगे तो आपके लौकी के कोफ्ते बहुत ही नरम बनेंगे और अच्छे बनेंगे। इसे बनाने के लिए मैंने आधा किलो लौकी लिया है। इसको मैं अच्छे से छील कर धो लिया है। धोने के बाद मैं इसका कद्दूकस कर रही हूँ। इसको मैंने मोटे साइड वाले से कद्दूकस किया है ताकि मेरा कद्दूकस जल्दी हो जाए। कद्दूकस हो जाने के बाद मैंने इस, इसका पानी हाथ से निचोड़ कर निकाल दिया है, क्योंकि ऐसे बनाने पर लौकी के कोफ्ते बहुत ही अच्छे बनते हैं। लौकी के पानी को हम फेंकेंगे नहीं, इसको हम साइड में रख लेंगे और इसका यूज़ हम ग्रेवी बनाने में करेंगे।
इस तरह से मैंने लौकी में से सारे पानी को निकाल दिया है और पानी निकलने के बाद कद्दूकस किया हुआ लौकी ऐसा दिख रहा है। अब इसमें हम अपने मसाले डालेंगे। इसमें मैंने दो हरी मिर्च कटी हुई, हाफ चम्मच मैंने यहाँ पर अदरक का पेस्ट डाला है और वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर डाला है और वन फोर्थ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल लिया है। इसमें मैंने आधा चम्मच नमक को भी डाला है। मैंने यहाँ पर बेसन का यूज नहीं किया है। दो घंटा पहले मैंने चना दाल को फूलने के लिए डाल दिया था। मैंने यहाँ पर आधा किलो लौकी के लिए आधा कप चना दाल फूलने के लिए डाला था और उसका मैंने पेस्ट बना लिया है। इस तरह से बनाने पर लौकी के कोफ्ते बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। मैंने दो चम्मच चना दाल के पेस्ट को बचा कर रखा है। इसका यूज़ मैंने ग्रेवी बनाने में करूँगी मैं, और बाकी सब चना दाल के पेस्ट को मैंने इसमें मिला लिया है। इसको हम बहुत ही अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद इसको हम साइड में रख लेंगे।
तेल को मैंने गरम करने के लिए गैस पर रख दिया है। इसको पहले हम हाई फ्लेम पर अच्छे से गरम कर लेंगे। उसके बाद हम जब अच्छे से तेल गरम हो जाए तो फ्लेम को हम लो कर देंगे। उसके बाद हम अपने पकौड़ों को डालेंगे।
जितनी कढ़ाई में अट जाए उतना ही हम कोफ्ते डालेंगे। अगर आप इस तरह से चना दाल फूलने के लिए नहीं डालिएगा तो आप बेसन का यूज कर सकते हैं। बेसन को डालकर आप अच्छे से एक ही डायरेक्शन में पाँच मिनट तक मिला लीजिए, उससे भी नरम मुलायम कोफ्ते बन जाते हैं। इस तरह से हम कढ़ाई में कोफ्तों को डाल देंगे। एक तरफ पक जाने के बाद इसको हम एक एक करके सारे कोफ्तों को पलट देंगे और दूसरी तरफ भी अच्छे से पका लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक कोफ्तों को हम पकाएंगे। मेरे कोफ्ते अच्छे से पक गए हैं। इसको मैं एक प्लेट में निकाल दूंगी।
इस तरह से मैंने सारे कोफ्तों को तल लिया है। कढ़ाई में जो एक्स्ट्रा तेल है उसको मैं निकाल दूँगी और इसमें मैं उतना ही तेल छोड़ूँगी जितना कि मुझे ग्रेवी बनाने के लिए चाहिए। मैंने यहाँ पर तीन बड़े चम्मच ग्रेवी बनाने के लिए तेल तेल छोड़ा है और ग्रेवी बनाने के लिए मैंने हरी मिर्च तीन काट लिया है और दो बड़े प्याज काट लिया है। टमाटर को पीसकर मैं प्यूरे बना लूँगी। देखिए, मैंने कढ़ाई में तीन चम्मच ही तेल छोड़ा है। तेल गरम होने के बाद मैंने आधा चम्मच जीरा डाल दिया है। जीरा को हम तड़कने देंगे। जीरा जब तड़क जाए तो मैंने जो दो बड़े प्याज छोटे छोटे काट लिया था उसको मैं डाल दूँगी। आप इसको पीसकर भी डाल सकते हैं और ऐसे भी डाल सकते हैं। अब इसमें मैं हरी मिर्च डाल दूँगी। मैंने तीन हरी मिर्च को काटा था, उसको मैंने डालकर अच्छे से मिला लूँगी और इसे मैं थोड़ा सा पकने दूँगी। प्याज जब हमारा थोड़ा सा पक जाए, देखिए इतना ही, तब इस स्टेज पे मैं अदरक और लहसुन दोनों का पेस्ट डाल दूँगी। एक बड़ा चम्मच मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। अगर आप लहसुन और प्याज नहीं खाते हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। आप टमाटर ही डालकर आप ग्रेवी बनाइए और अदरक डालकर इससे भी ग्रेवी बहुत ही अच्छा बनता है। देखिए मेरा प्याज, अदरक, लहसुन सब अच्छे से भुन चुका है। दो चम्मच जो बेसन का पेस्ट रखा था उसे मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर और एक बड़ा चम्मच मैंने गरम मसाला डाल दिया है। इन सबको अच्छे से मिलाकर मैं कढ़ाई में डाल दूँगी ताकि मसाले भी भुन जाए मेरे सारे और चना दाल का जो पेस्ट था वो भी थोड़ा भुन जाए। ऐसे बनाने पर कोफ्ते की ग्रेवी भी बहुत ही टेस्टी बनती है। जब भुन जाता है तो थोड़ी थोड़ी सी हल्की सी खुशबू मसालों की आने लगती है। इस स्टेज पर जो मैंने तीन टमाटर लिया था उसको मैं डाल दूँगी पीस कर और इसको भी मैं बहुत ही अच्छे से भून कर पकाऊँगी। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो आप टमाटर, पाँच टमाटर आप यूज कर सकते हैं। और टमाटर भून जाने के बाद इसमें मैं जो लौकी का जूस हमने जो बचा के रखा था उसको डालकर एक्स्ट्रा जितना मुझे ग्रेवी चाहिए उतना पानी मैं डाल दूँगी और सबको बहुत ही अच्छे से मैं मिला लूँगी।
अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें एक बॉईल आने देंगे। जब एक बॉईल आ जाए तब हम इसमें अपने कोफ्ते को डाल देंगे। मेरे कोफ्ते बहुत ही मुलायम बने हैं, बहुत ही अच्छे बने हैं। मैं इसको आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए मेरे कोफ्ते कितने अच्छे मुलायम बने हैं। ग्रेवी में बॉईल आ चुका है। अब सारे कोफ्ते को हम इसमें डाल देंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे। आप इस बार ऐसे ही एक बार बनाकर देखिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके कोफ्ते कैसे बने थे। अब इसमें मैं थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक डाल दूँगी। मैं यहाँ पर हाफ़ टी स्पून नमक डालती हूँ, क्योंकि कोफ्तों में भी हमने नमक डाला है। नमक को हम बड़ा ही सावधानी से डालेंगे, क्योंकि ज़्यादा पड़ जाए तो भी प्रॉब्लम, ना डालें तो भी प्रॉब्लम। खाने में सब नमक का ही खेल है। दस मिनट के बाद देखिए मेरे कोफ्ते तैयार हो गए हैं। कितने अच्छे लग रहे हैं, खाने में भी उतने ही स्वादिष्ट है। इसमें मैं अब ऊपर से थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल दूँगी। देखिए सर्व करने के बाद हमारे कोफ्ते कुछ ऐसे लग रहे हैं। और रोज़ नई recipe सीखने के लिए पता है ना आपको क्या करना है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं और सुनो, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना। Thank you for watching.